बच्चों, आपका ऑनलाइन क्लासरूम में आपका स्वागत है। और आज जो क्लास सेवन के लिए टॉपिक्स लेकर आया हूँ वो विंड, स्टॉर्म एंड cyclone. आप इस टर्म से वाकिफ हैं, ऐसी बात नहीं है कि इस टर्म को आपने पहली बार सुना है। अगर हम विंड की बात कर रहे हैं तो हॉरिजॉन्टल जो एयर ब्लोइंग है जनरली उसी को हम लोग क्या कहते हैं? विंड कहते हैं। Storm, high speed wind called storm, and cyclone, cyclone भी हाई स्पीड विंड है लेकिन including it contains heavy rain, thundering. अगर ये सबसे इंक्लूडिंग हो तो फिर उसको हम क्या कहते हैं? साइक्लोन्स कहते हैं। आपने ये सोचा है ये सारा जो फेनोमेना है, चाहे जो विंड का बात किया या स्टॉर्म या cyclone का, ये सारा फेनोमेना किसका then है? एटमॉस्फेयर का। ये एटमॉस्फेयर है क्या? ये एयर का एक इन्वेलप है जो पृथ्वी को समेटे हुए, अर्थ को समेटे हुए, थिक लेयर ऑफ एयर। और ये सारे फेनोमेना इसी की वजह से होते हैं, एयर की वजह से। तो एटमॉस्फेयर किसको कहेंगे? A thick layer of air blanket that covers our earth. उसको हम लोग एटमॉस्फेयर के नाम से जानेंगे। और ये एयर, अरे भाई एयर है, इसकी थिकनेस है तो इसका वेट होगा ना, और वेट है तो यह क्या करेगा? Exerts pressure. आपको जान के आश्चर्य होगा कि air a lot of pressure exerts. इसे हम महसूस कैसे करेंगे? कैसे महसूस करेंगे कि एयर प्रेशर एक्सर्ट्स कर रहा है? आइए हम एक एक फैक्टर पे पहले विचार करते हैं। नंबर वन, पहले हमारा फैक्टर है एल्टीट्यूड। ये एल्टीट्यूड क्या है भाई? Height from sea level. हम जो भी हाइट को मेजर करेंगे तो लेवल हम क्या चुनेंगे? सी लेवल। सी लेवल से अगर हम ऊंचाई की ओर जाते हैं तो हमारे एयर मॉलिक्यूल्स का जो वॉल्यूम है वो डिक्रीज करता चला जाता है, नंबर ऑफ मोलेक्यूल्स डिक्रीज करता चला जाता है। और एक समय ऐसा आता है कि no air molecules are found, तो वहाँ एयर का एनवेलप नहीं है। और जैसे जैसे एयर मोलेक्यूल्स का नंबर घटता जाएगा, उसका वॉल्यूम घटता जाएगा, तो प्रेशर भी घटेगा ना, प्रेशर भी घटेगा उसका। और इसका सबसे अच्छा उदाहरण है कि अगर आप ऊंचाई पे जा रहे हो, माउंटेनियरिंग कर रहे हो, तो आपके यहाँ कान आवाज करते हैं, पॉप साउंड। कभी महसूस किया है? हाई एल्टीट्यूड पर अगर चढ़ाई कर रहे हो तो तुम्हारे कान आवाज करने लगते हैं। और जब ज्यादा ऊंचाई पे जाओ, अगर हिमालयन रीजन में जा रहे हो और ऊंचाई पे चढ़ रहे हो, तो ब्लीडिंग शुरू हो जाता है, नोज ब्लीडिंग, नाक से खून बहना शुरू हो जाता है, तुम्हारा ब्रीदिंग फास्टर हो जाता है। कभी सोचा ये घटनाएँ क्यों घट रही है? ये घटनाएँ घट रही हैं क्योंकि हमारा जो प्रेशर है एयर के साथ जो बैलेंस किया हुआ है वो सी लेवल का है। तो जैसे हम ऊंचाई पे जा रहे हैं, हमारे शरीर के अंदर का जो प्रेशर है वो तो हाई है और ऊपर प्रेशर क्या है, घटता जा रहा है। तो due to unbalance pressure nose bleeding शुरू हो जाता है। नाक के अंदर जो ब्लड वेसल्स है वो रैप्चर हो जाती हैं और उससे खून रिसना शुरू हो जाता है। दूसरी बात, आप जब हायर एल्टीट्यूड पे जाते हो तो मैंने कहा ना कि number of air molecules decrease करता है, ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। और चूँकि आप हाई एल्टीट्यूड पे जा रहे हो तो एनर्जी का डिमांड तो आपका ज्यादा है, you need more and more oxygen, और ऑक्सीजन तो वहाँ कम है, जिसकी वजह से आपका ब्रीदिंग रेट बढ़ जाता है। देखा आपने, अगर आप जमीन पे रहते हो, प्लेन्स पे आप रह रहे हो, तो आपके शरीर के अंदर का जो प्रेशर है, एयर प्रेशर है और एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ये बैलेंस्ड है, तो तुम्हें महसूस नहीं होता है। लेकिन अगर आप ऊंचाई पे जाते हो तो वहाँ प्रेशर तो डिक्रीज कर रहा है ना, एयर का प्रेशर, और तुम्हारा तो कांस्टेंट है, पर नेट अगर प्रेशर देखोगे तो तुम्हारा प्रेशर बढ़ा हुआ है। और वो प्रेशर को बैलेंस करने के लिए तुम्हारा नोज ब्लीडिंग शुरू हो जाता है, फास्टर ब्रीदिंग हो जाता है। Number one altitude, number two temperature. Temperature का क्या रिलेशन है भाई? तो आप जानते हो टेम्परेचर बढ़ने से मोलेक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है, वॉल्यूम बढ़ेगा, और वॉल्यूम जब बढ़ेगा तो एयर प्रेशर क्या हो जाएगा, घटेगा ना। अगर इंक्रीज करोगे टेम्परेचर का तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर डिक्रीज करेगा। नहीं, आप जैसे भी देखो कि आप हाई एल्टीट्यूड पे जाओ ना, वहाँ कम है ना, एयर का प्रेशर ज्यादा है ना, तो जहाँ भी टेम्परेचर बढ़ेगा आपका जो प्रेशर है वो डिक्रीज करेगा। और तीसरा है वाटर वेपर। तीसरा हमारा है वाटर वेपर। वाटर वेपर क्या है? मॉइस्ट एयर, इसमें वाटर के मोलेक्यूल्स हैं। तो आपको जानना चाहिए कि एक लीटर अगर एयर ले लो तुम, one litre of air, dry air, इसका वजन जानते हो कितना है? 1.28 ग्राम। 1 लीटर अगर एयर ले लो तो उसका वजन कितना है? 1.28 ग्राम। और यही जब ले लो तो 1 litre of water vapour, 1 litre of water vapour ले लो तो इसका वेट कितना है? 0.8 ग्राम। देखा नेट वेट में कितनी कमी हो गई, हमारा कम गया ना। अगर वाटर वेपर की मात्रा ज्यादा है तो वेट कम गया ना, वेट कमा तो प्रेशर घट गया ना, देख लिया। तो भाई एटमॉस्फेरिक प्रेशर हमने तीन फैक्टर की चर्चा की। नंबर वन एल्टीट्यूड, जिसमें मैंने बताया कि आप जितनी ऊंचाई जाओगे, समुद्र तल से जितनी ऊंचाई पे जाओगे, हवा का दबाव घटता चला जाता है, प्रेशर घटता चला जाता है। उसकी वजह क्या है? अगर आपसे पूछा जाए क्यों घटता है, तो आप बोलोगे number of air molecules decrease करता है, जिसकी वजह से एयर का प्रेशर घटता जाता है। दूसरा, टेम्परेचर की बात करते हैं, तो टेम्परेचर के बढ़ने से वॉल्यूम बढ़ता है, नंबर ऑफ मोलेक्यूल्स घटेगा, प्रेशर घटेगा। और तीसरा हमने बात किया वाटर वेपर का। अगर एयर को रिप्लेस करता है वाटर वेपर तो उसके मास में क्या होता है? कमी होती है ना, वेट में कमी हो जाती है ना। अब वेट में कमी हो जाएगी तो प्रेशर भी क्या कर जाएगा इसका? डिक्रीज कर जाएगा। तो ये तीन फैक्टर हमने देखा, how pressure decrease carried by atmosphere. अब आइए अगला टर्म है हमारा विंड। ये विंड क्या है? अरे पृथ्वी तल के पैरेलली जो हवा बह रही है उसी को हम लोग क्या कहते हैं? विंड कहते हैं। Horizontal movement of air is called wind. ऐसी बात नहीं है, वर्टिकल भी एयर का होता है मूवमेंट। तो मैं वर्टिकल एयर मूवमेंट की बात नहीं कर रहा हूं जिसको एयर करंट्स बोलते हैं। मैं बात कर रहा हूं वैसा एयर जो आपके हॉरिजॉन्टल मूवमेंट हो रहा है, अर्थ के हॉरिजॉन्टल मूव कर रहा है। This is called wind. और इसकी वजह क्या होगी? अभी ठंडे के मौसम में देखोगे कि हाई स्पीड विंड तुम्हें कम देखने को मिलेगा। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह है due to less difference in atmospheric pressure. इसका मतलब विंड ब्लो करने का सबसे मेन कारण क्या है, फैक्टर क्या है? Difference in atmospheric pressure. जैसे ही एटमॉस्फेरिक प्रेशर में डिफरेंस होगा, wind blowing from high atmospheric pressure to low atmospheric pressure. आइए विस्तार से देखते हैं। तुम तो जानते हो कि सूरज की रोशनी एक समान हमारे पृथ्वी पे पड़ रही है, लेकिन क्या सारे पार्टिकल्स एक समान गर्म हो रहे हैं? जी नहीं। सबसे पहले कौन गर्म होता है? आपको पता है सबसे पहले गर्म कौन होता है? अरे सबसे पहले गर्म हमारी पृथ्वी लैंड होती है, और लैंड जैसे ही गर्म होती है तो उसके कांटेक्ट में जो एयर है वो भी गर्म होके ऊपर उठ जाता है। That goes up. अगर लैंड और वाटर की बात करें, सी वाटर की बात करें, तो पानी देर से गर्म होता है और देर से ठंडा भी होता है। जब तक तुम्हारी जमीन गर्म होती है तब तक पानी ठंडा ही रहता है। तो पानी के ऊपर कैसा है भाई? High pressure.
और जमीन के ऊपर गर्म हवा तो ऊपर उठ जाएगी ना, तो कौन सा प्रेशर होगा? Less pressure compare to sea level. और जैसे ही डिफरेंस ऑफ एटमॉस्फेरिक प्रेशर हुआ, हवा का बहना शुरू हो गया। अब कहां से हवा बहेगी? तो from high pressure to low pressure, समुद्र से हवा बहनी शुरू हो जाएगी। तो देखा हवा का बहाव किस पर डिपेंड करता है? तो एक टर्म को याद रखना, इसको क्या बोलेंगे? एटमॉस्फेरिक प्रेशर। ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्रिएट किससे होता है? एयर के इन्वेलप से। एयर के इन्वेलप से ये प्रेशर क्रिएट होता है। अब सपोज करो हमें डायरेक्शन पता लगाना है कि हवा किस दिशा में चल रही है। हवा किस दिशा में चल रही है हम कैसे पता लगाएंगे? तो एक डिवाइस है जिसका नाम है वेदर कॉक। क्या बोलते हैं इसको? वेदर कॉक। ये क्या होता है सर? या दूसरा नाम है इसका विंड वेन। दूसरा इसका नाम है विंड वेन। इससे हम दिशा को पता लगाने का काम करते हैं। इसमें देखो स्क्वायर शेप्ड और एक पर मुर्गा का निशान बना होता है और हवा जैसे ही बहती है और ये डायरेक्शन शो कर देता है कि हवा किस दिशा से बह रही है। इससे हम डायरेक्शन ऑफ विंड मालूम करने का काम करते हैं। दूसरा हमारा है एक डिवाइस जिसको बोलते हैं एनिमोमीटर। एनिमोमीटर ये क्या है सर? एनिमोमीटर ये एक इंस्ट्रूमेंट है जो विंड के स्पीड को मेजर करने का काम करता है। हवा तो बह रही है ना, डिफरेंट स्पीड से बहने का काम करती है और उस स्पीड को पता लगाने का काम कौन करेगा? तो हमारा एक डिवाइस है जिसका नाम है एनिमोमीटर। आइए हम लोग एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बारे में कुछ एक्सपेरिमेंट्स करेंगे, हम जानने का प्रयास करेंगे एटमॉस्फेरिक प्रेशर को कैसे महसूस करेंगे हम with the help of some experiments. आप एक काम करो, एक प्लास्टिक का वाटर बॉटल ले लेते हैं, प्लास्टिक का वाटर बॉटल ले लेते हैं और उस बॉटल में उस प्लास्टिक के वाटर बोतल में हम हल्का गर्म पानी लेकर पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं। पाँच मिनट के लिए हल्का गर्म पानी लेकर उस बोतल को खुला छोड़ देते हैं। क्या होगा? सारे एयर को रिप्लेस कर देगा हमारा वाटर वेपर। वाटर वेपर जो है सारे हमारे इनसाइड जो एयर है बोतल के अंदर उसको रिप्लेस कर देगा। अब इसके कैप को आप बंद कर दीजिए। पाँच मिनट के बाद सारे पानी को खाली करके और जितना फास्ट हो उसके मुँह को बंद कर दिए, सील कर दीजिए आप। कैप द बॉटल टाइटली और इसके ऊपर आप ठंडा पानी को डालने का काम करिए। क्या होगा भाई? कौन सी घटना घटेगी? अगर आपने इसमें ठंडा पानी डालने का काम किया, कोल्ड वाटर, तो कौन सी घटना घटेगी? कभी आपने महसूस किया? अरे भाई आप इसके अंदर तो अब वाटर वेपर है ना, और जैसे ही आपने ठंडा पानी डाला तो ये वाटर वेपर क्या होगा? कंडेंस कर जाएगा and change into water droplets. अब तो वॉल्यूम घट गया ना इनसाइड बॉटल, इसके अंदर का प्रेशर क्या हो गया? Low pressure. अब बोतल के अंदर क्या हो गया? Low pressure. अब बाहर हमारा क्या है? High pressure. बाहर की ओर हमारा क्या है? एयर का हाई प्रेशर। तुम देखोगे बॉटल क्या हो गया? सिकुड़ गया। हमारा बॉटल क्या हो गया? सिकुड़ गया। ये देखा इफेक्ट्स ऑफ एटमॉस्फेरिक प्रेशर। ये पहला एक्सपेरिमेंट था। दूसरा हमारा है कि दो इन्फ्लेटेड बैलून ले लो। आप दो इन्फ्लेटेड बैलून ले लो, मतलब फूला हुआ एयर भरा हुआ, आप दो बैलून ले लो, ठीक है, और सेम साइज का है, hang with a at a distance of 30 centimetre, ज्यादा दूरी नहीं रखना है, अबाउट 30 सेंटीमीटर की दूरी रखो। दोनों बैलून के बीच में 30 सेंटीमीटर का डिस्टेंस रखो और एक स्ट्रॉ की मदद से आप इसके बीच में एयर को ब्लो करो। एक स्ट्रॉ की मदद से हम एयर को ब्लो करने का काम करते हैं। क्या देखते हैं? देखते हैं कि दोनों बैलून आपस में सट गया। क्यों भाई, क्यों सट गया दोनों बैलून? तो आप तो जानते हो ना कि हाई विंड स्पीड क्या करता है? Reduces air pressure.
हाई विंड स्पीड से क्या होता है? प्रेशर रिड्यूस होता है। कभी कभी आपने देखा है लोग जो टीन का जो छत देते हैं या करकट का छत देते हैं तो उसके ऊपर हैवी लोड देते हैं। कभी सोचा ऐसा क्यों कर रहे हैं? अरे भाई, अगर आपका रूम पैक है पूरी तरह से और आपने टीन का कवर दे रखा है, तो जब हाई स्पीड विंड आएगा तो आपको पता है कि आपके टीन के छत के ऊपर कौन सा प्रेशर क्रिएट होगा? लो प्रेशर। और आपके रूम के अंदर क्या है? हाई प्रेशर। तो नीचे हाई प्रेशर, ऊपर लो प्रेशर। इसकी वजह से क्या करेगा? आपके टीन को फेंक देगा ऊपर की ओर। कभी-कभी आप देखते होंगे बड़े-बड़े गोदाम के टीन वगैरह जो है, करकट वगैरह हवा में उड़ते नजर आएँगे। उसकी वजह क्या है? उसकी यही वजह है कि हाई विंड जो है हाई प्रेशर को क्रिएट करता है और आपके रूम के अंदर क्या है? लो प्रेशर। रूम के अंदर हाई प्रेशर और ऊपर क्या है? लो प्रेशर। जिसको बैलेंस करने के लिए क्या करता है? रूम के अंदर की हवा जो है टीन वाले जो छत है या करकट को बाहर फेंक देती है। तो अभी आपने दूसरा एक्सपेरिमेंट देखा। तीसरा एक्सपेरिमेंट हमारा है कि आप तीन सेंटीमीटर चौड़ा का, कितना मैंने बोला, तीन सेंटीमीटर चौड़ाई हो और लंबाई हो लगभग अप्रॉक्स एट सेंटीमीटर का एक पेपर का टुकड़ा ले लीजिए और इस पेपर का टुकड़े को क्या करेंगे आप, आप नीचे होठ के नीचे रख के फूकने का काम करिए। तो जिसमें आप पेपर रखे हुए हो वो पेपर तो नीचे झुका हुआ है ना, लेकिन जैसे ही आपने फूकने का काम किया पेपर ऊपर उठ जाता है। कभी सोचा ऐसा क्यों हुआ? फिर आप सुनिए, पेपर का तीन सेंटीमीटर चौड़ाई का और एट, लगभग एट सेंटीमीटर लंबाई का एक टुकड़ा ले लो पेपर का और मुँह के सामने रखो उसको, तो पेपर क्या हो जाएगा? एक सिरा पकड़ो नहीं दूसरा सिरा नीचे झुक जाएगा ना। लेकिन जब फूकने का काम करो तो देखेगा कागज का जो निचला सिरा है वो ऊपर उठ गया। क्यों भाई, ऐसा क्यों हुआ? ये घटना क्यों घट गई? ये इसलिए हुआ कि जब आपने एयर ब्लो किया तो पेपर के ऊपर कैसा प्रेशर हुआ? लो प्रेशर। अब पेपर के नीचे क्या है? हाई प्रेशर। तो हाई प्रेशर ने पेपर को ऊपर की ओर ठेल दिया। इसलिए याद रखिएगा कि high speed wind creates low pressure, high speed winds creates low pressure.
आइए एक एक्सपेरिमेंट और करते हैं हम लोग कि एयर को अगर गर्म करो तो ये एक्सपैंड करता है और उसी एयर को आप ठंडा करो तो वो कॉन्ट्रैक्ट करता है। कैसे प्रूव करोगे इसको? अगर ये एक्सपेरिमेंट करना रहे तो हमें कैसे प्रूव करेंगे हम? तो एक काम करो, एक आप ग्लास का बोतल ले लो। याद रखो कौन बोतल लोगे, एक ग्लास का बोतल ले लो और बोतल के ऊपर एक बैलून को बांध दो एयर टाइट करके, एक बैलून को बांध दो। अब करना क्या है, तो सबसे पहले इस ग्लास बोतल को हॉट वाटर के अंदर डाल दो। मैंने क्या किया, इस ग्लास बोतल को हॉट वाटर के अंदर डाल दिया। क्या ऑब्जर्व किया तुमने? तुमने ऑब्जर्व किया कि बैलून जो है वह स्वेल कर गया, फूल गया बैलून। जो बैलून पिचका हुआ पड़ा हुआ था एक किनारे में बोतल के अपर एंड पे, वो बैलून स्वेल कर गया। क्यों स्वेल किया भाई? तो जैसे ही मैंने हॉट वाटर में डाला इसको तो ग्लास का बॉडी गर्म हो गया ना, इसके अंदर की हवा भी गर्म हो गई ना। तो आप तो जानते हो कि हीट करने से एयर क्या होता है, एक्सपेंड होता है। उसने बैलून को फुला दिया। अब इसी एक्सपेरिमेंट को फिर दूसरे बीकर में लो। आपने उस बोतल को अब डाल देना है एक कोल्ड बोतल, कोल्ड वाटर में आप डाल दो इसको। तब क्या देखते हो, जब आप कोल्ड वाटर में डालते हो तो जो बैलून फूला हुआ था वही बैलून क्या हो गया, श्रिंक कर गया, पिचक गया। क्यों भाई, ये बैलून पिचक क्यों गया? अरे भाई आप तो जानते हो कि ठंडा करने से, कूल करने से एयर क्या होता है, कॉन्ट्रैक्ट करता है, सिकुड़ता है, उसके कण नजदीक आ जाते हैं। तो जैसे ही हमने कोल्ड वाटर में डाला, इसके पार्टिकल्स जो है एयर पार्टिकल्स, वो कॉन्ट्रैक्ट कर गए, बैलून फिर श्रिंक कर गया। तो आपने प्रूव किया ना कि hot air expands, hot air क्या होता है, एक्सपैंड करता है, और कोल्ड एयर क्या है, वो श्रिंक करता है। आइए एक लास्ट एक्सपेरिमेंट और है हमारा।
आप तो जानते हो कि hot air expands and rises up, आपने यही पढ़ा है ना कि गर्म हवा ऊपर उठती है, एक तो फैलती है और फिर क्या हो जाती है, ऊपर की ओर चली जाती है। इसको कैसे प्रूव करोगे? तो एक काम करो, एक कैंडल ले लेते हैं। हम क्या करते हैं, एक कैंडल ले लेते हैं और कैंडल के ऊपर जो है एक पेपर के स्टिक को हम चिपका के छोड़ देते हैं, लटका के छोड़ देते हैं। तो देखते हैं क्या घटना घटती है। तो जैसे आप कैंडल को जलाते हो तो यहाँ की हवा गर्म होके क्या होगी, ऊपर उठना शुरू कर देगी। कैंडल को आपने जैसे ही जलाया तो यहाँ आसपास की हवा क्या हो गई, इसके फ्लेम के ऊपर एयर गर्म हो गई और वो ऊपर उठना शुरू कर दी। तो ये पेपर को क्या किया, पुश करना शुरू कर दिया। देखो कि ये पेपर में मूवमेंट शुरू हो गया। देखा आपने, जो पेपर एकदम शांत लटका हुआ था, कैंडल को जलाने के पहले पेपर हमारा शांत था, लेकिन जैसे हमने कैंडल को जलाया तो कैंडल के फ्लेम के आसपास ड्यू टू हीट गर्म हवा फैल गई और ऊपर जाने लगी। और ऊपर उठने की वजह से, एयर के मूवमेंट्स की वजह से इसने पेपर को भी मूव करना शुरू कर दिया। इससे हमने क्या ऑब्जर्व किया कि hot air expands and second point it rises up. अब इसी की वजह से तुम तो जानते हो हमारा अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी कौन है, सन। और ये, और ये पूरी पृथ्वी क्या है, इक्वली हीट होती है। मैंने फिर शुरू में ही बताया तुमको कि हमारी पृथ्वी अनइक्वली हीट होती है, और जब अनइक्वल हीट होगा तो एयर का भी एक्सपेंशन क्या होगा, अनइक्वली। हवा गर्म होगी तो ऊपर उठेगी ना, तो कहीं प्रेशर डिक्रीज करेगा और कहीं प्रेशर इंक्रीज करेगा, और यही डिफरेंस इन प्रेशर के कारण जो हमने शुरू में चर्चा किया टॉपिक का, विंड, स्टॉर्म और साइक्लोन्स के आने का वजह है। This is the cause due to difference in atmospheric pressure. तो बच्चों नेक्स्ट पार्ट में हम इसके इफेक्ट्स को जानने का प्रयास करेंगे। What are the effects of difference in atmospheric pressure, और विस्तार से चर्चा करेंगे wind, storm and cyclone का। Thank you.